तो पिछले वीडियो में हमने देखा कैसे रुधिर हमारे परिवहन तंत्र में एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और कैसे ये हृदय और फेफड़े एक साथ समायोजन करके पूरे शरीर चलाने में मदद करते हैं। लेकिन रुधिर के साथ हमारे पास एक और तरल होता है जो परिवहन में मदद करता है और इस तरल को हम लसिका कहते हैं और अंग्रेजी में Lymph कहते हैं। ये लसिका अपना एक तंत्र बनाते हैं जिसे लसिका तंत्र कहते हैं। कोशिकाओं की दीवारों के छिद्रों में से कुछ प्लाज्मा, प्रोटीन और रुधिर ऊतक के अंतरकोशीय अवकाश में पलायन कर जाते हैं। इसलिए लसिका तल को ऊतक तरल भी कहते हैं। लसिका केशिकाएं आपस में जुड़कर लसिका वाहिका बनाते हैं, जो अंत में लसिका शिराओं में खुलते हैं। लसिका आंत से पचा हुआ और अवशोषित वसा लेकर जाते हैं। साथ ही ये सारे बाह्य कोशिकीय तरल को वापस रुधिर में डाल आते हैं। इसे अपनी कॉपी में लिख लें। इसे भी अपनी कॉपी में नोट कर लें। चलिए अब आपसे एक पर प्रश्न पूछते हैं। मानव परिसंचरण तंत्र का भाग नहीं है। रुधिर वाहिकाएं, रुधिर, ऊतक तरल और लार। इसका सही उत्तर है लार। लार एक मानव परिवहन तंत्र नहीं है क्योंकि यह मानव पाचन तंत्र में मौजूद है। तो यह तो हुई बात जंतुओं की जहां पर परिवहन तंत्र चलते हैं, पर पौधों के बारे में क्या जहां पर कोई ऐसा तंत्र नहीं होता है वहां पर परिवहन कैसे होता होगा, इसके बारे में हम अपनी अगली वीडियो में डिस्कशन करेंगे।